Hello friends, welcome back to my channel और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड मैंने ये makeup लुक आपके साथ शेयर किया हुआ है और I hope आपको अच्छा लगेगा। आपको तो पता ही है गाइस, दिवाली आने वाली है, फेस्टिव सीज़न चल रहा है, तो उसके लिए हमको makeup लुक और आउटफिट, ज्वेलरी आइडियाज़ चाहिए होते हैं। सबसे पहले गाइस चेहरे को हाइड्रेट और ग्लोइंग बनाने के लिए हमने रोज़ हिप, मैंने रोज़ हिप सीरम लगा लिया है जो कि बहुत ही ग्लोइंग सीरम है और आप भी एक बार ट्राई करिए, बहुत ही अमेजिंग सीरम लगा है मुझे ये। और इसको फिंगर टिप की हेल्प से अपने चेहरे पे लगा लेंगे जिससे बहुत ही ग्लो आता है चेहरे पर। अब मैं लैक्मे पीच क्रीम ले रही हूँ, लैक्मे की ये भी बहुत ही अच्छी है बट बहुत ज़्यादा विंटर के लिए तो नहीं, ये मतलब ऑल स्किन टाइप है और ये समर के लिए बहुत ही अच्छी है बट विंटर में आपको इसको दो चार बार तो लगाना ही पड़ेगा तभी हेल्पफुल होगी ये, नहीं तो ये इतनी ज़्यादा विंटर के लिए नहीं है बट समर के लिए अच्छी है ये। बट इससे बहुत ही अच्छा चेहरा हो जाता है, इसलिए मैं मॉइस्चराइज़र के लिए लैक्मे पीच क्रीम यूज़ कर रही थी। अब मैं एलोवेरा जेल लगा लूँगी प्राइमर के लिए। अगर आपके पास कोई प्राइमर <clears throat> नहीं है तो आप एलोवेरा जेल लगा सकते हो प्राइमर के लिए। सबके पास नहीं होता है makeup के सारे सामान, तो आप ऐसे अल्टरनेट से भी अपना makeup पूरा कर सकते हो। ये मैं बहुत ही इजी और beginners के लिए makeup बता रही हूँ। मुझे भी ज़्यादा makeup करना कुछ भी नहीं आता है बट मैं ऐसे ही नॉर्मली ऐसे ही makeup करती हूँ जो कि मैं आपको बता रही हूँ। दिवाली के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा ये वाला makeup. इसके बाद लिप को हाइड्रेट करने के लिए लिपस्टिक के पहले मॉइस्चराइज़ करने के लिए लिप्स को मैंने ये मेबेलिन की लिप बाम लगा ली है, बहुत ही अच्छी है ये। अगर आप लिपस्टिक भी लगाना नहीं चाहते डेली वियर के लिए ये लिप बाम बहुत ही अच्छी रहती है। हल्का सा पिंकिश शेड है ये, पिंकिश लिप्स हो जाती है हमारे। अब मैं आईब्रो अपनी फिल कर रही हूँ, मैं आईब्रो को शेप दे रही हूँ, आप देख सकते हो। मैं इसको फिल कर लूँगी अपनी आईब्रो को और आप जैसा कि आप इसमें देख रहे हो इस तरीके से आईब्रो को शेप देने से बहुत ही अमेजिंग लुक आ जाता है। थोड़ा सा आईब्रो को शेप मिल जाती है इस तरीके से। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं इसको एक आईब्रो ब्रश की हेल्प से इसको एक सा कर लिया है मैंने। और अब मैं कोई आ, वो ब्रश नहीं यूज़ कर रही हूँ, बस मैंने एक रेड कलर पिक किया हुआ है, मार्स का आई शेडो है और मैंने इसमें एक रेड कलर पिक किया है आई शेडो का और दोनों साइड आई लिड पर मैंने दोनों साइड ही कॉर्नर पे लगा लिया है इसको। और बीच में जो सेंटर है उसमें मैंने एक गोल्डन कलर पिक किया हुआ है, उसको मैंने बस ऐसे ही फिंगर की हेल्प से लगा लिया है। और ये हैंड से उतना अच्छा ब्लेंड भी नहीं हो रहा है, बट मैंने इसको अपनी फिंगर टिप से ही बहुत अच्छे से ब्लेंड किया हुआ है। ये नॉर्मली ही makeup है, जैसे सबके पास ब्रश नहीं होते हैं तो वो अपनी ऐसे फिंगर टिप की हेल्प से भी makeup कर सकते। अब मैं एन वाई का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, जैसे डार्क सर्कल या फिर कोई स्पॉट है चेहरे पे तो वही मैं हाइड करने के लिए जहाँ जहाँ मुझे थोड़ा सा भी है डार्क स्पॉट और ये उसी को मैं हाइड करने के लिए आप देख सकते हो मैं कंसीलर लगा रही हूँ एन वाई का, आप देख सकते हो। अब इसमें भी मैं कोई ब्रश का यूज़ नहीं कर रही हूँ, अपनी फिंगर टिप की हेल्प से ही इसको ब्लेंड कर रही हूँ और हैंड से ही ब्लेंड हो जाएगा, क्योंकि हर किसी के पास ब्रश नहीं होते, उसको आता भी नहीं है ब्रश यूज़ करना, तो आप ऐसे भी नॉर्मली makeup कर सकते हो। और जैसे आपके चेहरे पे स्पॉट नहीं है और कोई भी डार्क सर्कल नहीं है तो आप कंसीलर स्किप भी कर सकते हो, नहीं भी लगाइए। अब मैं ये मेबेलिन का फिट मी कॉम्पैक्ट पाउडर है, इसे अब इससे मैंने अपना मेक कंसीलर सेट कर लिया। अब मैं ये लैक्मे की सीसी क्रीम ले रही हूँ, जो कि बहुत ही अच्छे डेली यूज़ के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो, ऑफिस जाते हो, कहीं पे भी जाते हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। अच्छा कवरेज देती है, नॉर्मल कवरेज है इसका। हम लोग जो foundation डेली तो नहीं लगा सकते हैं और जल्दी कोई foundation यूज़ भी नहीं करता है, जब हाई makeup चाहिए होता है पार्टी वार्टी के लिए तब foundation लगाना चाहिए। वैसे भी सीसी क्रीम Diwali Makeup है तो इसमें नॉर्मली सीसी क्रीम से भी बहुत अच्छा कवरेज मिल जाता है, बहुत अच्छा सा makeup कवर हो जाता है। आप जैसा कि देख सकते हो कितना अच्छा ग्लोइंग चेहरा आया हुआ है फेस। और इसमें भी मैंने कोई ब्रश का यूज़ नहीं किया है, अपने हैंड की हेल्प से इसको ब्लेंड कर लिया। सीसी क्रीम के लिए कोई ब्रश की या, या ब्यूटी ब्लेंडर की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ये देख सकते हो आप। ऐसे ही सब मैंने अपने हैंड की हेल्प से ही इसको एक सा करते हुए कर लिया। अब मैं अपनी सीसी क्रीम को फिटमी, अपने फिटमी कॉम्पैक्ट से पाउडर से इसको सेट कर रही हूँ, थोड़ा सा एक सा कर रही हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो मैंने इसको पूरा एक सा कर लिया है। अब मैं आप देख सकते हो ये मैंने लैक्मे का अपना काजल लिया है, लैक्मे आइकॉनिक है ये काजल। इसी से मैं इसी पेंसिल लैक्मे काजल से मैं अपनी लोअर बॉटल लाइन पे आई आई बॉटल लाइन पे आप देख सकते हो मैंने काजल लगाया हुआ है, बहुत ही पतला सा आप देख सकते हो। नॉर्मल मैं makeup कर रही हूँ दिवाली के लिए, बहुत हाई makeup तो नहीं चाहिए, घर में ही रहना है। और वही काजल मैंने लेके अपने आई लाइनर की जगह पे भी लगा लिया है, इससे आई लाइनर का भी यूज़ नहीं करना पड़ेगा हमें, तो इसी से ही देख सकते हो आप काम चल गया है, कितना अच्छा लग रहा है। और मैं इसको भी अपनी ऊपर आई लाइन पे भी देख सकते हो आई लाइनर की जगह इसी काजल को ही मैंने यूज़ कर लिया है। अब नेक्स्ट गाइज़ मैं इसी अपने मार्स आई शैडो पैलेट में से एक पिंक कलर को सेट की, पिंक कलर के सेट को पिक किया है और उसी को मैं इस ब्रश की हेल्प से अपना ब्लश लगा रही हूँ और ब्लश का भी काम इसी से हो गया है, एक ही आई शैडो पैलेट से मैंने। अब ये मैं गोल्डन शेड ले रही हूँ हाइलाइटर, जैसा कि आप देख सकते हो इसी से मैंने हाइलाइटर कर लिया अपनी फिंगर टिप की हेल्प से नोज़ पे और यहाँ यहाँ जहाँ पे भी हमारा हाइलाइटर लगता है मैंने वहाँ वहाँ यहाँ हाइलाइटर का यूज़ कर लिया, जैसा कि आप देख सकते हो, और काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब मैं ये वही वाला हाइलाइटर शेड वाइट वाला थोड़ा सा गोल्डन वाइट टाइप का है, उसी को मैं अपने आई के इनर कॉर्नर पर देख सकते हो दोनों साइड लगा लूँगी, जिससे आई उभरी हुई दिखाई देती हैं। बाहर साइड को आप देख सकते हो कितना अच्छा लुक दिखाई दे रहा है ऐसा करने से। और ये आप देख सकते हो मैं दोनों आईज़ पर मैंने लगा लिया है। और अब नेक्स्ट गाइस मैं अब लिपस्टिक लगा रही हूँ, ये हुडा ब्यूटी की लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पे, और ये रेड शेड है गाइस इसका, और लिक्विड लिपस्टिक है ये, और मेरा सूट भी रेड मरून कलर का है तो उसी की मैच करते हुए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा कलर है गाइस। और मैं इन सारे प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप देख सकते हो वहाँ से। अगर आपको कोई भी अच्छा लग रहा है प्रोडक्ट तो आप वहाँ से बाय लिंक पर जा सकते हो और वहाँ से सेल कर, वहाँ से आप इसको ख़रीद सकते हो, बाय कर सकते हो। अब नेक्स्ट गाइस मेरी लिपस्टिक कंप्लीट हो गई है काफ़ी अच्छा से। अब मैं लैक्मे का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हो ये भी काफ़ी अच्छा है। देखिए मैंने लैक्मे अपना मस्कारा भी यूज़ कर लिया है। अब नेक्स्ट मैं बिंदी लगा लूँगी, एक रेड कलर की छोटी सी मैंने बिंदी लगा ली है, जिससे लुक कंप्लीट हो गया है पूरा, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा makeup आया है, लुक आया है। ये Diwali Makeup लुक मैं आपको बता रही हूँ। अब मैं यहाँ पे एक makeup स्प्रे यूज़ कर रही हूँ लास्ट में, जिससे मेरा makeup सेट हो जाए। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप बाय कर सकते हो। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है ये, काफ़ी अच्छा लगा और मुझे। अब नेक्स्ट हेयर स्टाइल का आता है नेक्स्ट स्टेप, मैं आपको हेयर स्टाइल बता रही हूँ, बहुत ही ईजी सी है। सबसे पहले गाइस बालों को पिन करके कॉम्ब कर लेंगे, फिर इसको टू साइड में डिवाइड कर लेंगे बालों को, आप देख सकते हो। और इसके बाद आगे के थोड़ा सा हेयर का पोर्शन लेंगे और उसको ऐसे ट्विस्ट करते जाएँगे और पिनअप कर देंगे पीछे साइड को। बस ट्विस्ट करना है, पिनअप कर देना है और ये बाल ओपन ही रहेंगे, देख सकते हो। अब ऐसे ही इस साइड का छोटा सा पोर्शन लिया और बस ट्विस्ट करना है और क्लिप से सिक्योर कर देंगे, पिनअप कर देंगे। फिर इन हेयर को थोड़ा सा कॉम कर लेंगे ओपन हेयर में और ये दोनों साइड से बस ट्विस्ट करके मैंने से उससे क्लिप से सिक्योर कर दिए हैं। आप देख सकते हो कितना अच्छा हेयर स्टाइल लगा। अगर आप मांग टीका लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे मैंने जो सेंटर में पार्टीशन किया था, बस यहाँ पे एक मांग टीका आप क्लिप से सिक्योर कर सकते हैं, बट मैंने नहीं लगाया है। सिंपल सूट का मेकअप किया हुआ है दिवाली के लिए। और अब मैं ये इयरिंग्स पहन रही हूँ, आप देख सकते हो। अगर आपको इयरिंग्स अच्छे लग रहे हो तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। और ये आप देख सकते हो मेरा मेकअप लुक, ज्वेलरी और हेयर स्टाइल रेडी हो गई है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और हाँ गाइस, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें और वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।